Hello everyone, welcome to our YouTube channel. हमारा आज का डिस्कशन होने वाला है school of open learning पे versus Delhi university regular courses पे। देखो, सबसे पहले अगर हम लोग बात करें Delhi University regular course की, जो Delhi University प्रोवाइड कर रही है, जहां से आप इनके रेगुलर कोर्स की डिग्री परस्यू कर सकते हो, जैसे डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स है और डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के अलावा बहुत सारे एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं। But school of open learning की बात करें तो क्या ये भी Delhi University का पार्ट है? हाँ, ये भी Delhi University का ही पार्ट है, बट ये जो डिग्री प्रोवाइड करते हैं वो रेगुलर कोर्सेज से रिलेटेड नहीं होती है। इसको हम कह सकते हैं कि it is a kind of correspondence course की ये जो कोर्स प्रोवाइड करे ना, काइंड ऑफ करस्पॉन्डेंस है, कंप्लीटली करस्पॉन्डेंस नहीं है, काइंड ऑफ करस्पॉन्डेंस है। और क्यों काइंड ऑफ करस्पॉन्डेंस हम कह रहे हैं ये हम आगे बताएंगे। तो school of open learning की बात करें या Delhi University के रेगुलर कोर्स की बात करें, ये सब कौन प्रोवाइड कर रहा है? Delhi University ही प्रोवाइड कर रहा है। बस एक रेगुलर कोर्स है और एक काइंड ऑफ करस्पॉन्डेंस कोर्स है। अब पहले दोनों में हम लोग डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं और उसके बाद लास्ट में हम ये डिस्कस करेंगे कि किनको रेगुलर कोर्स चूज़ करना चाहिए और किनको school of open learning that is SOL का ऑप्शन चूज़ करना चाहिए। सबसे पहले डिग्री की बात कर लेते हैं तो Delhi University regular course में आपको जो डिग्री मिलेगी वो रेगुलर की मिलेगी एंड सोल में आपको करस्पॉन्डेंस की मिलेगी, उस पर मेंशन रहता है। दूसरा, अगर आपने रेगुलर में एडमिशन लिया है तो जो आपकी अटेंडेंस है ना वो मिनिमम 75% होनी चाहिए। But school of open learning में ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें बेसिकली पर वीक आपको एक या दो क्लासेस मिलेंगी, वो भी अटेंड करना आपके ऊपर है, ऑप्शनल होता है, आप चाहो तो अटेंड करो, चाहो तो अटेंड मत करो। रेगुलर में बेसिकली आपकी एग्जाम सेमेस्टर में होते हैं, मतलब पर ईयर आपके दो सेमेस्टर होंगे एंड सोल में आपका पूरे ईयर में सिर्फ एक ही एग्जाम होने वाला है। और नो डाउट अगर आपने रेगुलर कोर्स के लिए एडमिशन लिया है तो जो भी टॉपिक्स हैं, जो भी आपके कॉन्सेप्ट्स हैं, वो सब आपको कॉलेज में ही क्लियर कर दिए जाएंगे। एंड अगर आपने सोल का ऑप्शन चूज़ किया है तो आपको सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा रिलाई करना होगा, क्योंकि वहाँ आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता है। क्लियर? तो होपफुली दोनों के डिफरेंस के बारे में अब आप लोग समझ चुके होंगे। अब हम लोग इस पे डिस्कस कर लेते हैं कि सोल का ऑप्शन किन स्टूडेंट्स को चूज़ करना चाहिए एंड रेगुलर का ऑप्शन किन स्टूडेंट्स को चूज़ करना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स का भी कहना था कि मैम हमें कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो हमें सोल अलॉट हो रहा है, तो क्या हम सोल में एडमिशन ले लें? अब देखो, सोल की अगर बात करें ना तो सोल उन स्टूडेंट्स को चूज़ करना चाहिए जो either C A, C S, C M A या एक्चुअरीज ऐसा कोई कोर्स परस्यू करें। मतलब अगर आप ऐसा कोई कोर्स परस्यू कर रहे हो तो नो डाउट आपको बी कॉम एम कॉम की डिग्री पे इतना ज़्यादा रिलाई नहीं करना होता है एंड बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल भी नहीं होती। बस ये होता है कि हाँ, बी कॉम एम कॉम की डिग्री होनी चाहिए। तो उस केस में ना आप सोल का ऑप्शन चूज़ करो सो that आपको रेगुलर क्लासेस भी ना अटेंड करनी पड़े एंड आपको कम्प्लीटली करस्पॉन्डेंस कोर्स की भी डिग्री नहीं मिलेगी, क्योंकि सोल जैसा कि हमने बताया काइंड ऑफ करस्पॉन्डेंस है, तो अगर आप चाहो तो आप कभी कभी क्लासेस अटेंड भी कर सकते हो। बट अपार्ट फ्रॉम this अगर आप कोई भी कोर्स परस्यू करना चाहते हो, लाइक अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हो, कोई भी जैसे बैंकिंग हो गया, एसएससी हो गया, यूजीसी नेट हो गया, then I will suggest कि आप रेगुलर कोर्स ही परस्यू करो।
क्योंकि देखो रेगुलर जब आप क्लासेस जाते हो ना तो बहुत सारे आपको उसके बेनिफिट भी मिलते हैं, प्लस आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाते हैं। अब अगर आप C S, C S, C M A, actuaries वगैरह करो तो आपको पता है कि वो सारे टॉपिक्स आपके यहीं क्लियर हो जाते हैं जो आपने बी कॉम एम कॉम में पढ़े हैं। बट अगर हम बात करें अपार्ट फ्रॉम दिस किसी भी कोर्स में, अब जैसे यू जी सी नेट है, वहाँ आपकी बी कॉम एम कॉम की जो टॉपिक्स हैं वो बहुत मैटर करते हैं एंड कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होना भी बहुत ज़रूरी है। वैसे S S C C G L है, पी ओ है, बैंकिंग के प्रिपरेशन, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है तो उसके लिए आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होना ज़रूरी है रिलेटेड टू कॉमर्स। क्लियर? तो उस केस में ना अगर आप रेगुलर कोर्स चूज़ कर रहे हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें कॉलेज में ही लर्न हो जाती हैं। दूसरा, अब अगर हम C A, C S, C M A actuaries purchase करें तो नो डाउट हमें पूरा ट्वेंटी फोर सेवन घर पे तो नहीं बैठना होता है। हमें पता है कि हमें आर्टिकलशिप भी करनी है, हमें ऑफिस भी जाना है, हमें कोचिंग भी जाना है, तो नो डाउट वहाँ आप बहुत तरह के लोगों से इंटरेक्ट कर लेते हो, जिसकी वजह से आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट, कम्युनिकेशन स्किल सब इम्प्रूव हो जाता है। बट अगर आपने इन चारों कोर्सेज़ के अलावा कोई भी कोर्स की प्रिपरेशन, जैसे मान लो आप कर रहे हो कि आपको यूजीसी नेट के लिए प्रिपरेशन करना है, या अगर आप एसएससी सीजीएल के लिए जा रहे हो, या किसी भी अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए जा रहे हो, तो आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन कोचिंग का ही होता है, वो भी जनरली आजकल स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस ही लेते हैं। तो जब आप पूरे टाइम ट्वेंटी फोर सेवन घर पे ही रहोगे ना, आपने सोल का ऑप्शन ले लिया प्लस आप इनकी प्रिपरेशन करो, तो इस केस में क्या है कि आप पूरे टाइम घर पे रहोगे तो ना तो आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगी, ना ही आपका कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव हो पाएगा। ठीक है, तो उस केस में ना हम रेगुलर क्लासेस ही सजेस्ट करते हैं। मतलब अगर आप C A, C M A, C S actuaries के अलावा कोई भी कोर्स परस्यू करना चाहते हो, किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो I will suggest कि आप रेगुलर कोर्स में ही एडमिशन कराओ, क्योंकि वहाँ से आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। आपकी कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होगी, आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगी, प्लस आपको बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स मिल जाएंगे जो कि सेम एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, प्लस आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी कॉलेज में ही क्लियर हो जाएंगे। एंड ना अगर हम UGC NET, SSC, CGL, other competitive exam की बात करें तो उसमें आपकी बीकॉम एमकॉम की डिग्री भी इक्वली रेलेवेंट होती है, उनके मार्क्स भी इक्वली रेलेवेंट होते हैं। तो उस केस में हम यही सजेस्ट करेंगे कि आप रेगुलर कोर्स के लिए जाओ। तो अब इस पॉइंट पे I guess इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्लियर होगा। तो जो भी स्टूडेंट्स किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं other than C A, C S, C M A and actuaries, तो हम उनको सजेस्ट नहीं करेंगे सोल के लिए, क्योंकि उस केस में ना तो आपको कॉलेज जाना होगा, ना ही आपकी कोई कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होगी, ना ही आप किसी से इंटरैक्ट कर पाओगे। तो उस केस में आपके पास एक ऑप्शन रेगुलर का ही है, तो आप रेगुलर कोर्स के लिए ही जाओ। हाँ, बट अगर आपको करस्पॉन्डेंस कोर्स करना है, जैसे इग्नू है, उससे भी आपको करस्पॉन्डेंस डिग्री मिलती है, बट उनमें से अगर आपके पास ऑप्शन है school of open learning का, यहाँ अगर आपका सिलेक्शन हो रहा है तो फिर आप school of open learning में ही अपना एडमिशन कराओ।
एक ना अगर हम लोग DU regular की बात करें तो इसमें एक और चीज़ है कि इस, ये इसमें आपका एडमिशन एंट्रेंस बेस पे ही होता है या मेरिट बेस पे होता है। बट अगर सोल की बात करें ना, आपके मार्क्स कम आए हैं तो भी आपको school of open learning में एडमिशन का मौका मिलता है। अगर आपका अपनी लाइफ में एक गोल फिक्स है कि मेरे को एक पर्टिकुलर चीज़ अचीव करनी है like C A, C M A, C S actuaries, तब आप बहुत ही easily school of open learning के लिए चूज़ करो। वहाँ से आपको बी कॉम एम कॉम की डिग्री भी मिल जाएगी एंड प्लस कभी कभी आपके पास ऑप्शन होगा कि आप क्लासेस भी अटेंड कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे ना सिंपली हमने बताया कि आर्टिकलशिप का ऑप्शन मिलता है, कोचिंग का ऑप्शन मिलता है। तो क्योंकि आप बहुत सारे ऐसे लोगों के साथ इंटरेक्ट कर जाते हो जो आप ही की तरह सेम चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, प्लस क्योंकि आप ऑफिसेज जा रहे हो, लोगों से मिल रहे हो, आर्टिकलशिप कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं पर्सनालिटी डेवलपमेंट, कम्युनिकेशन स्किल वैसे भी आपकी इंप्रूव हो जाती है, ठीक है। बट अगर आपको बी कॉम एम कॉम के साथ कोई भी आ, ऐसा कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम परस्यू करना लाइक you ji C net है, एस एस सी है, बैंकिंग से रिलेटेड है, तब तो फिर आप रेगुलर कोर्स करो ना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स आपको मिलने का मौका मिलेगा, बहुत सारे बहुत सारे फ्रेंड्स बनाने का मौका मिलेगा, सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे कॉलेज में, तो आपको अलग से कुछ भी सेल्फ स्टडी नहीं करनी पड़ेगी। 24/7 आपको घर पे भी नहीं रहना होगा, आप कॉलेज भी जाओगे, 75% मिनिमम अटेंडेंस है, तो ठीक है, जब आप कॉलेज जा रहे हो वीक में 5 टू 6 डेज, तो आपका एक प्रॉपर कॉन्सेप्ट क्लैरिटी मिल जाएगी। प्लस उसके साथ साथ आप प्रिपरेशन भी करते जाओ, जो भी साइड बाय साइड आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, क्लियर। क्योंकि उनमें ना आपके पास ये ऑप्शन है कि आपको आर्टिकलशिप करनी है या ऑफिसेज जाना है, तो आपके पास इतना सफिशिएंट टाइम होता है कि आप क्लासेस अटेंड कर पाओ। तो होपफुली अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो सारे स्टूडेंट्स को क्लियर होगा, और इस पर बहुत टाइम से मेरे पास क्वेरीज आ रही थी, इसीलिए हमने इस पर डिस्कशन किया है। अच्छा, एक स्टूडेंट ने हमसे पूछा था कि ma'am university of Delhi, that is Delhi University and department of commerce में क्या बेस्ट है, तो यही है अंतर। बहुत सारे स्टूडेंट्स ना सोल को यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली या दिल्ली यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, एंड जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के रेगुलर कोर्सेज है उसमें एक है डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स, मतलब जो मेन फैकल्टी है वो है डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स, और बाकी जितने भी कॉलेजेस हैं वो सब एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, ठीक है। तो होपफुली यहाँ पे ये भी डिफरेंस आपको क्लियर हो गया होगा। स्टिल अगर आपको कोई डाउट है इन दोनों से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। साथ ही साथ हमने आपको टेलीग्राम की लिंक दी है जहाँ पे आप हमसे डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। अगर आपको आज का सेशन यूज़फुल लगा है, आपको दोनों के बीच का डिफरेंस प्रॉपरली समझ में आया होगा, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, कमेंट करना एंड सब्सक्राइब करना हमारा चैनल, सो that आगे इसी तरीके के टॉपिक्स के बारे में आपको क्लैरिटी मिल सके। अब हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना। Thank you so much.